लोकसभा चुनाव को लेकर सियासतदानों के बीच रस्साकशी जारी है। छह चरण के मतदान संपन्न हो चुके हैं और आगामी सातवें चरण के मतदान को लेकर सभी पार्टियां चुनाव प्रचार में लगी हुई हैं और एक दूसरे पर लगातार हमलावर है। इसी बीच एक बार फिर कांग्रेस ने PM Modi पर सवाल उठाते हुए जमकर निशाना साधा है। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद Jairam Ramesh ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी पर जोरदार हमला किया है। Jairam Ramesh ने कहा कि ये एक निवर्तमान प्रधानमंत्री हैं और उनके साथ एक निवर्तमान गृह मंत्री भी हैं। 486 सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुके हैं, लेकिन पहले दो चरणों के बाद ही ये साफ हो गया था कि INDIA गठबंधन को स्पष्ट और निर्णायक जनादेश मिलने वाला है। साथ ही उन्होंने कहा कि 4 तारीख को ये निवर्तमान प्रधानमंत्री गोइंग आउट हो जाएंगे। और क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
पहले ये समझ लीजिएगा कि ये निवर्तमान प्रधानमंत्री हैं और उनके साथ साथ ये निवर्तमान गृह मंत्री हैं। 486 सीटों में तो चुनाव हो चुका है, पर पहले दो चरण के बाद ही ये बिल्कुल क्लियर हो गया था कि INDIA गठबंधन के पार्टियों को स्पष्ट और निर्णायक जनादेश मिलेगा। और चुनाव होते गए होते गए, अभी सातवां चरण बाकी है, पर इसमें कोई शक नहीं हो सकता, ये तय है कि 4 तारीख को ये निवर्तमान प्रधानमंत्री, outgoing प्रधानमंत्री गोइंग आउट हो जाएंगे। INDIA गठबंधन की सरकार बनेगी। 5 साल तक INDIA गठबंधन की सरकार, स्थिर सरकार, संवेदनशील सरकार, जिम्मेदार सरकार जरूर बनेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। निवर्तमान प्रधानमंत्री की भाषा, निवर्तमान प्रधानमंत्री की बार-बार बदनाम करना INDIA गठबंधन और congress party के नेताओं को, जो झूठ की महामारी फैलाए हैं निवर्तमान प्रधानमंत्री ने, ऐसा कहा जा सकता है? मैं तो हमेशा कह रहा हूं कि ये विकृत असत्यभाषी हैं, विकृत असत्यभाषी, पैथोलॉजिकल लायर है। और अब तो ये बिल भी साफ हो गया है कि अपना मानसिक संतुलन ही खो बैठे हैं। चुनाव तो इंसानों के बीच में होता है, पार्टियों के बीच में होता है, और एक इंसान है जो अपने आप को भगवान मानते हैं। ये कैसे व्यक्ति हैं? इस पर क्या भरोसा कर, किया जा सकता है, बताइए मुझे। और ये आज इन्होंने एक अनोखा एक और बयान दिया है कि 1982 के पहले दुनिया में महात्मा गांधी का नाम ही नहीं था। अरे, इनकी विचारधारा ने ऐसा माहौल पैदा किया कि महात्मा गांधी की हत्या हुई, गोडसे की पूजा होती है आजकल, और यही विचारधारा से निवर्तमान प्रधानमंत्री जुड़े हुए हैं। और ये दुनिया भर की बातें बोलते हैं, सबको बदनाम करते हैं, झूठ फैला के रखे हैं। अपनी उपलब्धियों के बारे तो कुछ नहीं की, ट्रेलर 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 की बात कर रहे हैं। अरे पिछले दस साल में आपने किया क्या किसानों के लिए, युवाओं के लिए, पिछड़े वर्गों के लिए, महिलाओं के लिए, श्रमिकों के लिए क्या किया आपने? पिछले दस साल तो अन्याय काल था ना।
लेकिन सर आपके जाति दिख रही है, क्योंकि अभी भी अभी भी मैं बयानों की बात कर रहा हूँ अभी आपसे। गृहमंत्री का बयान ये आया है कि 4 जून को जो दो शहजादे हैं, राहुल गांधी और अखिलेश यादव, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और साफ तौर पर ईवीएम का हवाला देंगे और ईवीएम के ऊपर साफ बात करेंगे। कांग्रेस जो है वो डरी हुई है। पाकिस्तान की भी एंट्री है इसके अंदर। कहते हैं कि पाकिस्तान से डरना चाहिए कि वहाँ वहाँ एटम बॉम्ब है, वहाँ डरना चाहिए। इस तरीके के बयान।
कितने बार प्रधानमंत्री गए, निवर्तमान प्रधानमंत्री कितने बार गए पाकिस्तान बताइए? कितने बार चीन के राष्ट्रपति से मुलाकात की? और 19 जून 2020 को किसने क्लीन चिट दी चीन को? 2024 का चुनाव इस किताब के आधार पर लड़ा जा रहा है। राहुल गांधी जी अपने सभी पब्लिक रैली में, सभी सार्वजनिक सभाओं में इस किताब का जिक्र कर रहे हैं। ये क्या है? भारत का संविधान, बाबा साहब अंबेडकर का संविधान, सामाजिक न्याय का संविधान, आरक्षण का संविधान जो खतरे में है। मैं निवर्तमान प्रधानमंत्री से सीधा दो सवाल करना चाहता हूं। क्या आप सामाजिक, आर्थिक और जाति जनगणना कराएंगे कि नहीं, ये बताइए। क्योंकि गिनती के बिना एससी, एसटी और ओबीसी को, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्गों को आरक्षण का पूरा हक मिलना असंभव है। और दूसरा सवाल, इस संविधान की नवी सूची में सिर्फ तमिलनाडु का अधिनियम शामिल है। उनहत्तर प्रतिशत आरक्षण है तमिलनाडु में, जो गैर कानूनी नहीं माना जाता। सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ बानवे में कहा था ना, पचास परसेंट की सीमा लगनी चाहिए एससी, एसटी और ओबीसी चुनाव आरक्षण के लिए। पर उन्नीस सौ चौरानवे में जब नरसिम्हा राव जी प्रधानमंत्री थे, इस संविधान का संशोधन किया गया, नवी सूची में तमिलनाडु का अधिनियम शामिल किया गया। क्या आप पचास परसेंट की सीमा हटाएंगे, बढ़ाएंगे? नवी सूची में सर, सभी राज्यों का आरक्षण का अधिनियम लाओगे? उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटका, हरियाणा, पंजाब, उस पर तो बोलते नहीं है, पर खामखा बेमतलब की बातें बोलते हैं, झूठ फैला रहे हैं कि congress party धर्म के आधार पर आरक्षण देगी। सामाजिक और आर्थिक, सामाजिक और आर्थिक पिछड़ापन ही आधार हो सकता है आरक्षण के लिए, ये हमारा संविधान कहता है।
मुख्यमंत्री ने कहा है।
और कर्नाटक में उन्नीस सौ चौरानवे में जो आरक्षण दिया गया था मुसलमान जाति को, क्रिश्चियन जाति को, बौद्ध के जाति को, जैन के जाति को, क्योंकि जाति हमारे समाज का एक अटूट अंग है, हमारी परिभाषा तो जाति से हुआ होता है, वो दिया गया था पिछड़ापन, सामाजिक और आर्थिक पिछड़ापन के मानक को देखकर।
गौरतलब है कि 1 जून को सातवें और आखिरी चरण के लिए मतदान होने वाले हैं, जिसके चलते सभी पार्टियां एक दूसरे पर लगातार हमलावर हैं। इसी बीच कांग्रेस सांसद Jairam Ramesh ने PM Modi पर कई सवाल खड़े करते हुए निशाना साधा है। Bureau report, India public Khabar. फिलहाल इस खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए बने रहें India Public Khabar के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।